नमस्कार आप देख रहे हैं टीबी लाइफ ने जडालते अंतराश्चे जगत की बड़े खबरों पर 9-11 बिल पर पहली बार राश्टपती बराक उबामा का फैसला रद अमेरिके सीनिट ने ध्वनी मत से उबामा के वीटों को किया खारिज 9-11 हमले के लिए अब साओधी एरब पर चल सकेगा केस अमेरिका में साओध कैरोलीना के एलिमेंटरी स्कूल में चली गोलिया हमलवर ने दो बच्चों और एक शिक्षक को मारी गोली घाय चात्रों को एरलिफ्ट कर अस्पताल पहुँचाया अमेरिके सुरक्षा सलाकार सुजेन राइस ने भारती एनेस से अजीट छोबाल से की फोन पर बात उड़ी हमले की निंदा की कहा आतंकियों पर कारवाई करे पाकिस्तान पाकिस्तान के रक्षामंतरी ख्वाजा मुहम्मद आसिफ ने भारत के खिलाफ उगला जहर कहा कश्मीर के आजाद होते ही भारत के हो जाएंगे टुकडे भारत की तरफ से नहीं मिले सकारात्मक नतीचे भारत के वहिशकार के बाद रद हुआ सारक सम्मेलन पाकिस्तान ने भारत के फैसले को बताया दूर्भागयपूर कहा हर फॉरम में उठाएंगे कश्मीर का मुद्दा सुमालिया के गायकालों में संदिग द अमेरिकी हवाई हमला 22 सैनिकों की मौत 16 घायल हमले में आतंकी संगचन अलशबाप का कोई आतंकी ठेर नहीं जीन के जेजी आंग प्रांत में भारी बारिश से हुआ भूस कलन 32 लोग लाब बता पानी के तेज बहाव में वहे लोगों के खर तो यह थी अंतराश्य जगत की बड़ी खबरे देखते रहें डीबी लाइफ क्योंकि यहां है खबरे लगातार